Hello students, आज हम 3rd class का 1st chapter numbers में smallest and greatest number करेंगे smallest number means सबसे चोटी संख्या, greatest numbers means सबसे चोटी संख्या smallest सबसे चोटी, greatest सबसे बडी पहले हम करेंगे smallest number, क्या करेंगे smallest number हाँ लोग मारे पास two numbers है four और six क्या है four और six zone number counting में पहले आता है zone number counting में पहले आता है वो क्या होता है smallest number होता है counting में पहले आता है वो number क्या होता है smallest number होता है अब four और six देखती है counting में पहले कौन सा आता है one two three four five six four यहां है 6 यहाँ है 4 यहाँ है 6 यहाँ है तो 4 क्या है? counting में पहले आया है तो 4 हमारा क्या है? smallest number हो गया 4 हमारा क्या है? smallest number हो गया ऐसी एक सम हो लित्या हम मैं बाज क्या है? 7 और 5 यह दिखती है counting में पहले कौन सा है? 1, 2, 3, 4, 5 5 यहाँ है 6, 7 7 यहाँ है 5 यहाँ है 7 यहाँ है तो 5 क्या है? counting में पहले आया है तो smallest number कौन सा हो गया हमारा? 5 हो गया smallest number कौन सा हो गया? 5 हो गया आगे हम ख़ती है 2 digit 2 digit number of smallest मार पास number है 30, 4, 25 क्या है 34 और 25 इसमें देखो 1s, 10s अब इसका क्या है हम? 10s देखेंगे क्या देखेंगे? 10s इसका 10s 3 है इसका 10s 2 है 2 क्या है? काउंटिंग में पहले आता है 2 क्या है? काउंटिंग में पहले आता है इसमें भी 1, 10, 1, 10 अब इसका हम 10s देखेंगे इसका हम 10s 4 है इसका भी 4 है 10s क्या होगे? सेम होगे तो आप क्या देखेंगे? 1s देखेंगे इसका 1s क्या है? 5 इसका 1s क्या है? 8 5 क्या है? काउंटिंग में पहले आता है 5 क्या है? counting में 8 से पहले आता है तो हमारा 45 क्या हो जाएगा small s number हो गया 45 क्या हो गया हमारा small s number हो गया अब हम करेंगे 3-digit number of small s नमबर लेते हैं 3-digit के यह थ्री दिसित नंबर है 324, 124 1s, 10s, 100 1s, 10s, 100 अब हम इसका क्या देखेंगे? 100 देखेंगे क्या देखेंगे? 100 देखेंगे इसका 103 है इसका 101 है तो 1 क्या है अचाउंटिंग में? 3 से पहले आता है वलकि अचाउंटिंग में 3 से पहले आता है तो 124 क्या हमारा? smallest number हो गया 124 क्या हो गया? smallest number हो गया एक सम और करते हैं यह मारे पास नंबर है 425 और 484 तो इसका भी once times 100 once times 100 इसका भी हम 100 देखेंगे इसका 104 है इसका भी 4 है तो दोनों 100 क्या हो गये? सेम हो गये अब आम इसका क्या देखेंगे? tens देखेंगे इसका times 2 है इसका times 8 है तो 2 क्या है counting में 8 से पहले आता है तो 425 हमारा क्या हो गया? वो greatest number होते है 6 और 8 देखती है 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 यहाँ है 7, 8 8 यहाँ है 8 अब counting में बाद में आया है तो 8 क्या हमारा greatest number है 8 क्या है? greatest number है आगे एक सम और करते है 4, 2 4 और 2 1, 2 2 यहाँ है 3, 4 4 यहाँ है 4 काउंटिंग में क्या है? बाद में आया है तो 4 क्या हमारा greatest number है 4 क्या हो गया? greatest number है अब हम गटे हैं 2 डिजिट नमबर 2 डिजिट नमबर लेती है 23, 45 1, 10 1, 10 अब इसका क्या हम देखेंगे? टैल्स देखेंगे इसका टैल्स 2 है इसका टैल्स 4 है तो 4 क्या है? काउंटिंग में बाद में आता है तो 45 क्या हमारा greatest number हो गया 4 काउंटिंग में बाद में आया तो 45 हमारा greatest number हो गया है। एक सम और करते हैं। 32, 35 1, 10, 1, 10 इसमें भी हम 10 देखेंगें। इसका 10 थी है, इसका 10 भी 3 है। तो दोनों के 10 सेम होगें। तो अब हम इसमें का 1s देखेंगें। इसका 1s 2 है, इसका 1s 5 है। 5 क्या है, काउंटिंग में बाद में आता है। तो क्या होएगा, 35 हमारा greatest number हो गया। 35 क्या होगा हमारा greatest number हो गया। अब हम करते हैं, 3-digit number लेती है। 232, 422 इसमें 1s 10s 100, 1s 10s 100, अब इसमें क्या लेखेंगें। 100s देखेंगे, इसका 100s 2 है, इसका 100s 4 है, तो 4 क्या है, काउंटिंग में बाद में आता है। 4 क्या है, काउंटिंग में बाद में आता है, तो 422 हमारा greatest number हो गया। 422 हमारा क्या हो गया? greatest number हो गया. एक सम्मोर कट्टे हम, 575, 552. ये number हमारी पास, 525, 552. अब इसका, 1, 10, 100. 1, 10, 100. इसका भी हम क्या लेखेंगे? 100 लेखेंगे, इसका 100 पाइला है, इसका 100 की 5 है. तो दोना 100 सेम हो गए, तो अब हम 10 देखेंगे. इसका 10 2 है, इसका 10 5 है. तो 5 क्या है? काउंटिंग में बाद में आता है, तो 552 हमारा क्या हो जाएगा? greatest number हो गया. 552 हमारा greatest number हो गया. तो ये थी हमारे greatest numbers.